Hello everyone, welcome to GATE Academy Plus. This is Ranjan. आपके साथ basic electrical engineering के वीडियो में एक बार फिर आ चुका हूं मैं। थर्ड मॉड्यूल की हम लोग बात कर रहे हैं और थर्ड मॉड्यूल का फर्स्ट वीडियो आपके सामने है अभी। We are going to discuss about introduction of three phase AC. जी हाँ, तो जैसा कि आप, आप लोगों ने देखा था हमारे पिछले वीडियो के अंदर, मॉड्यूल थ्री के इससे पहले वाले वीडियो में आपने देखा था जहां पे मैंने सिलेबस ओवरव्यू, एक कंटेंट ओवरव्यू आपको प्रोवाइड किया हुआ था। सेम टाइम पे मैंने ये बताया हुआ था कि कौन कौन से बुक्स रेफर कर सकते हैं और ये पर्टिकुलर मॉड्यूल किन लोगों के लिए होगा। तो I hope कि आपने उस वीडियो को देखा होगा और उसके बाद आप उसके रेफरेंस से आप इस वीडियो पे आ चुके हैं। मेरे साथ आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं introduction to three phase AC. तो इस पर्टिकुलर इंट्रोडक्शन के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि Three Phase AC होता क्या है, कैसे उसको क्रिएट किया जाता है और important part is the generation of three phase AC और क्यों उसको थ्री फेज में जनरेट किया जाता है और कैसे उसकी मैग्नीट्यूड और उसकी ईएमएफ्स को एक्सप्रेस किया जाता है। ये सारा कुछ हम लोग इस पर्टिकुलर मॉड्यूल के अंदर देखने वाले हैं। तो I hope कि इस पर्टिकुलर वीडियो को देखने से पहले या इस पर्टिकुलर मॉड्यूल को स्टडी करने से पहले आपने मॉड्यूल टू के फर्स्ट वीडियो को देखा होगा जहां पे मैंने Single Phase AC का जनरेशन आपको बताया हुआ है। ठीक है, तो Single Phase AC का जनरेशन का कंसेप्ट अगर आपको क्लियर है तब आप मॉड्यूल नंबर थ्री का ये जो फर्स्ट वीडियो है इसका जनरेशन वाला पार्ट जो है उसको समझ सकते हैं। तो सबसे पहले मैं बात कर लेता हूं कि ये introduction to three phase AC है क्या एक्चुअल में। Introduction to three phase AC basically deals about how three phase AC is created and what is the need of creation of three phase AC. ठीक है, तो Three Phase AC को क्रिएट करने का नीड होता क्या है और what is the meaning of this three phase section. तो जैसा कि हम लोगों ने देखा पिछली बार Single Phase AC देखा, source to load single particular connection, that was a single phase portion. और यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं Three Phase AC की। तो यूजुअली क्या होता है डेली लाइफ में हमारे पास कई आ, कई बार ऐसे कंडीशंस होते हैं जहाँ पे हमको अनइंटरप्टेड सप्लाई चाहिए होती है इन टर्म्स ऑफ एसी। ठीक है, अगर मैं बात करूं एक एक स्टैंडर्ड एक Single Phase AC के बारे में, अगर सपोज एसी का एक ऐसा एक, आपको एक ग्राफ मैं शो करता हूं, ठीक है, and if suppose this is the alternating current in amperes, ठीक, जीरो पाई एंड टू पाई, इसकी एक साइकिल को अगर हम लोग स्टडी करें तो आप देखेंगे कि in entire one AC cycle ये क्वांटिटी तीन बार जीरो वैल्यूज से होती हुई गुजरी है। ठीक है, आपको तीनों बार इस लाइन पे आपको ये जीरो वैल्यू को टच करती हुई दिखाई देगी, यानी तीनों बार बिल्कुल लीस्ट या मिनिमम वैल्यू पे पहुंची है। तो अगर आपकी कोई ऐसी डिवाइस है जिसको अनइंटरप्टेड सप्लाई पे रन करवाना है आपको, जिसमें सप्लाई कभी भी जीरो पे नहीं जानी चाहिए, तो अगर उसको आपने Single Phase AC प्रोवाइड कर दिया तो वो डिवाइस आपकी जो होगी वो हर एक साइकिल में तीन बार एक्सपीरियंस करेगी जीरो वैल्यूज को। और अगर आप India में उस चीज़ को यूज़ कर रहे हैं तो on the basis of frequency of 50 hertz, जहाँ पे आपको पता है frequency is nothing but number of AC cycles in one second, तो एक सेकेंड में अगर इतनी बार ऐसे जीरो वैल्यूज को ये टच करती जाएगी तो आपकी क्वांटिटी कई बार इंटरप्ट होती है। आपकी जो जो भी डिवाइस आप यूज़ करें, जो भी मशीन आप यूज़ कर रहे होंगे, वो रेगुलरली अंडर इंटरप्शन चलती रहेंगे।
तो अगर आपकी रिक्वायरमेंट ऐसी है कि आपकी क्वांटिटी, आपकी जो भी मशीन है उसको अनइंटरप्टेड सप्लाई की रिक्वायरमेंट है, तब आप उस कंडीशन में Three Phase AC प्रोवाइड कर सकते हैं। Apart from that, three phase AC का एक बेसिक यूज भी जो है, जो हमारे घरों में भी होता है यूजुअली, वो बेसिकली ये होता है कि आपको, अ, तीन अलग-अलग हेल्दी फेजेस की रिक्वायरमेंट होती है, थ्री डिफरेंट फेजेस। अगर आप उतने ही सेटअप से उतने ही कॉस्ट में अगर तीन फेज क्रिएट कर सकते हैं तो that is much more, uh, in economic term point, point of view, that is much more economical as compare to the, uh, generating a single phase from that same single generator. एक ही उसी सिंगल जनरेटर, उसी सिंगल सेटअप से आप अगर एक फेज क्रिएट कर रहे हैं तो उसके बदले अगर आप थ्री फेज क्रिएट कर लें तो ज़्यादा इकोनॉमिकल होगा as compare to single phase. तो एक ये भी एक इसका एडवांटेज होता है, प्लस पॉइंट होता है। तो यूजुअली हमारे घरों में आजकल Three Phase AC लगाया जाता है, सो that और, uh, एट अ टाइम यूजुअली आप एक ही फेज यूज़ करते हैं, but in case of failure और in case of faulty line, faulty supply, आप फेज को शिफ्ट कर सकते हैं, फेज स्विच कर सकते हैं टू सेकेंड और थर्ड फेज, ठीक है। तो ये दो तीन बेसिक कंडीशंस होते हैं जिसके कारण हमको थ्री फेज जनरेट करने की जरूरत पड़ती है। क्वेश्चन आप सभी के माइंड में ये आ रहा होगा कि why not two phase and why not four phase. तो टू और फोर फेज के लिए मैं आपको ये चीज़ बता दूं कि फोर या फाइव फेज भी अगर आपके माइंड में आ रहा होगा तो वो चीज़ इसलिए कभी नहीं क्रिएट की जाती क्योंकि यूजुअल लाइफ में यूजुअली जो आपके पास डिवाइसेस, मशीनरीज जो होती हैं उसको इतनी सप्लाई की रिक्वायरमेंट नहीं होती। अगर आप 220 वोल्ट एसी क्रिएट कर सकते हैं एक सिंगल फेज से और थ्री फेज आपने अगर मिला दिया तो अगर आपके पास, अ, 660 वोल्ट्स की सप्लाई है तो उससे ज़्यादा सप्लाई की कभी आपके, आपको कभी नीड भी नहीं पड़ेगी। बहुत हैवी मशीनरीज भी अगर आप रन करेंगे तो 440 वोल्ट से ऊपर की सप्लाई की आपको रिक्वायरमेंट नहीं पड़ती है। Apart from that two phase और फोर फेज के लिए आंसर इसका ये होगा कि फेज डिफरेंस ऑफ 180 डिग्री अगर आप प्रोवाइड कर देते हैं तो वो अपने ही फेज सिस्टम्स को कैंसिल आउट करनी, करनी शुरू कर देगी, कोई भी क्वांटिटी होगी तो। अब ये फेज डिफरेंस जो मैंने आपको बताया 180 डिग्री का, ये कैसे ओरिजिनेट होता है, कैसे क्रिएट होता है और ये थ्री फेज सिस्टम किस टाइप के एसी सिस्टम्स का मेंबर है वो आपको बता देता हूं मैं। This is a part of polyphase AC systems. एक पॉलीफेज एसी सिस्टम्स के अंदर हम लोग पढ़ रहे हैं ये Three Phase AC, ठीक है। तो पॉलीफेज एसी में बहुत सारे अलग-अलग फेजेस का कंसेप्ट है, बट यूजुअली प्रैक्टिकल लाइफ के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बताऊं तो three phase is the last और final value that has been generated, that is generated usually in terms of commercial, uh, applications, ठीक है। तो कमर्शियली यूजुअली थ्री फेज को ही ज़्यादा प्रेफर किया जाता है। तो ये दो तीन बेसिक नीड्स के कारण क्या होता है कि थ्री फेज की हमको जरूरत पड़ती है। तो अब आपको, अ, मैं ग्राफ के फॉर्म में एक्सप्लेन करूंगा और उससे पहले आपको मैं generation of three phase AC पे लेके जाऊंगा कि ये Three Phase AC को हम लोग जनरेट कैसे करते हैं। तो इंट्रोडक्शन के अंदर हम लोगों ने देखा कि थ्री फेज की रिक्वायरमेंट क्या है, क्यों थ्री फेज जनरेट करना होता है हमको, ठीक है। और थ्री फेज के बाद हम लोग फोर फाइव फेज पे क्यों नहीं जाते हैं और टू फेज क्यों नहीं जनरेट करते हैं, ये बेसिक चीज़ों को हम लोगों ने देखा यहाँ पे। सेम टाइम पे मैं आपको ये भी बता दूं कि Three Phase AC जो होता है इसमें हम लोग इंडिविजुअल क्वांटिटीज को एक दूसरे से कुछ डिग्री के फेज डिफरेंस पर रखते हैं। वो कैसे कैलकुलेट किया जाता है वो आपको जनरेशन के टाइम में बताऊंगा मैं, ठीक है। तो Three Phase AC का ग्राफ इसके बाद समझेंगे। नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं quickly, that is generation of three phase AC. ठीक है, so after introduction let us start dealing with the topic of generation of three phase AC. So now in generation of three phase AC, सबसे पहले आप Single Phase AC का कंसेप्ट जो है उसको क्लियर कर लीजिए कि यूजुअली एसी को जनरेट करने का एक बेसिक सा तरीका हम लोगों ने डिस्कस किया था। There has to be a relative motion between a set of conductors and a uniform magnetic field. मतलब इसका ये होता है कि जब भी कोई सेट ऑफ कंडक्टर्स, एक fixed amount of set of conductors having n number of turns, L length of conductors and a cross section area, अगर ऐसा कोई सेट ऑफ कंडक्टर्स है और उसका हम लोगों ने एक रिलेटिव मोशन रखा है किसके साथ, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड के साथ, यानी परमानेंट मैग्नेट का अगर आपने यूज किया हुआ है, तो उस कंडीशन में जब भी रिलेटिव मोशन होता है तो एक ईएमएफ इंड्यूस होती है किसके अंदर, सेट ऑफ कंडक्टर्स के अंदर। ठीक है, and that EMF is given as E is equals to minus N d phi upon dt. तो इसको सबसे पहले मैं एक डायग्राम के फॉर्म में आपको समझाता हूं, जो सेम डायग्राम हम लोगों ने Single Phase AC के अंदर देखा हुआ था। तो जनरेशन ऑफ एसी जिस चीज पे बेस्ड होता है उसके अकॉर्डिंग हमारे पास एसी जनरेट करने के दो तरीके होते हैं। First is when you rotate a uniform set of conductors within a uniform magnetic field, या तो इसका जस्ट अपोजिट कि आप एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड को रोटेट कराइए between a fixed set of conductors. थोड़ी देर के लिए अज्यूम कर लेते हैं कि फर्स्ट मेथड के अकॉर्डिंग मैंने एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट किया हुआ है बाय प्लेसिंग परमानेंट मैग्नेट्स। ठीक है, तो परमानेंट मैग्नेट्स को मैंने यहाँ प्लेस करके रखा हुआ है, तो ऑब्वियस सी थिंग है कि line of forces will be going from north towards south, यानी originating from north and ending at towards south. ये लाइन ऑफ फोर्सेस के ट्रैवल करने की डायरेक्शंस हैं। तो ये सेट ऑफ कंडक्टर्स हैं, इसके अंदर अब प्लेस करने वाला हूं मैं। ये परमानेंट मैग्नेटिक सेक्शन का यूज करके मैंने लाइन ऑफ फोर्सेस क्रिएट किया हुआ है। These line of forces have been originated from north and are ending on south. अब अगर सपोज यहाँ पे मैं कुछ सेट ऑफ कंडक्टर्स को प्लेस कर देता हूँ, जैसा कि आपने देखा था Single Phase AC में मैंने एक सेट ऑफ कंडक्टर्स को प्लेस किया था, इसके स्टार्टिंग पॉइंट 1, एंडिंग पॉइंट 2। ठीक है, तो इस कंडीशन में अगर मैं इसको एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट कराऊंगा ओमेगा टी रेडियंस के फॉर्म में, तो उससे इंड्यूस होने वाला जो ईएमएफ था that was seen to be alternating in nature, और उससे जो साइनुसॉइडल वेव बन रही थी इसी के फॉर्म में हम लोग अपनी क्वांटिटी को साइनुसॉइडल करंट भी बोलते हैं, साइनुसॉइडल क्वांटिटी भी बोलते हैं। ठीक है, बट क्या होगा अगर सपोज मैं इसी सेक्शन के अंदर, इसी पर्टिकुलर पॉइंट के अंदर एक से ज्यादा कॉइल यूज कर लूं। अगर सपोज ये जो ब्लैक कॉइल है, ऐसे एक और सेट ऑफ कॉइल यूज करूं और ऐसे एक और सेट ऑफ, ऐसे तीन कॉइल एक दूसरे के ऊपर मैंने सेम टाइम पे रख दिया, तो उससे जो बनने वाला ईएमएफ होगा वो कैसे नेचर का होगा वो देख लेते हैं।
उससे बनने वाला जो ईएमएफ होगा वो कुछ ऐसा दिखाई देगा आपको। ये जब कॉइल पूरी रोटेट करेगी 360 डिग्रीज, तो उससे बनने वाली क्वांटिटी फर्स्ट कॉइल के कारण होगी कुछ इस टाइप की, उसका ईएमएफ होगा E1। ठीक है, अब सपोज सेकंड वाला कॉइल भी मैंने सेम कंडीशन पे रखा हुआ है, जीरो डिग्री फेज डिफरेंस पे, तो उस कंडीशन पे उससे बनने वाली जो क्वांटिटी होगी वो कैसी दिखाई देगी आपको बता रहा हूं, वो कुछ ऐसी दिखाई देगी। आई थिंक आपको इसमें कोई डिफरेंस नहीं दिखाई दे रहा होगा। Both the quantities are moving at the same time, both are attaining their positive peak value at the same time, negative peak value at the same time and are ending at the same time duration. ठीक है, तो उस क्वांटिटी को एक्सप्रेस किया E2 से, और तीसरा कॉइल अगर मैंने इस, इसकी सेम कंडीशन पे रखा हुआ है तो जो थर्ड क्वांटिटी होगी उसकी ग्राफ कुछ ऐसे बनने वाली है, इस टाइप पे। तो आप देखेंगे थर्ड क्वांटिटी भी उसी के ऊपर ओवरलैप दिखाई दे रही है। अच्छा, ये जो मैं तीनों ग्राफ बनाया हुआ हूँ ये तीनों एक पर्टिकुलर कंडीशंस पे है। कंडीशन क्या है वो भी देख लीजिए एक बार। EMF equation given by minus N d phi by d t. इस कंडीशन में सिंस आपने मैग्नेटिक फील्ड को चेंज नहीं किया हुआ है, इसका मतलब phi is going to remain same तीनों ही कॉइल के लिए। N that is number of turns, तो मैंने यहाँ पे रखा हुआ है N1, N2 और N3 इक्वल। दैट मीन्स तीनों ही कॉइल की नंबर ऑफ टर्न्स इक्वल होने वाली है। यहाँ पे तीनों कॉइल्स की नंबर ऑफ टर्न्स अगर इक्वल हैं, d phi by d t अगर इसको मैं रोटेट करा रहा हूँ, दो तीनों की डायरेक्शन भी सेम है, एंगुलर वेलोसिटी सेम है, तो उसका और नंबर ऑफ टर्न सेम है, तो इनसे बनने वाली E M F E one, E two और E3 की मैग्नीट्यूड भी बिल्कुल सेम होगी। इसके बाद next thing, next important thing is that since मैंने इनकी मैग्नीट्यूड्स को इक्वल रख लिया और फेज डिफरेंस कुछ भी नहीं रखा, एक ही फेज में रखा हुआ है, तो उस कंडीशन में क्या होगा, जो एसी क्रिएट होगी वो इस फॉर्म में क्रिएट होगी। तो यहाँ तीन क्वांटिटीज तो हैं लेकिन तीनों एक दूसरे से ओवरलैप्ड हैं। अगर ओवरलैप्ड कंडीशन की क्वांटिटी मैं क्रिएट करता हूं तो मेरी वो प्रॉब्लम कभी नहीं सॉल्व हो सकती जहां पे मैंने आपको ये बोला हुआ था कि मुझको अनइंटरप्टेड सप्लाई चाहिए, कि लगातार मुझको सप्लाई मिलता रहे। नहीं मिलेगा लगातार इस कंडीशन में। आपको जीरो जीरो एंड जीरो, तीन बार आपको जीरो वैल्यूज से होते हुए एक क्वांटिटी अपनी एक पूरी साइकिल कंप्लीट करने वाली है। तो इस चीज को ठीक करने के लिए हमको क्या चाहिए कि हमको इन ईएमएफ्स को एक दूसरे से कुछ पर्टिकुलर फेज डिफरेंस एंगल पे रखना पड़ेगा, सो that कि अगर एक क्वांटिटी अपनी की अपनी जो खुद की ईएमएफ है वो जीरो वैल्यू पे पहुंच जाती है, तो दूसरी वाली जो सेक्शन है, दूसरी वाली जो, जो क्वांटिटी जो क्रिएट हो रही है उसकी ईएमएफ किसी वैल्यू पे रहे, जीरो पे ना रहे। ठीक है, तो इसी कंडीशन को फुलफिल करने के लिए कंसेप्ट आता है फेज डिफरेंस का। Concept of phase difference is required.
ठीक है, फेज डिफरेंस या फेज एंगल बोल सकते हैं इसको आप, फेज डिफरेंस एंगल। तो अब रिक्वायरमेंट ये है कि आपको तीनों कॉइल्स को, तीनों सेट ऑफ कंडक्टर्स को अलग-अलग एंगल्स पे रखना चाहिए। But important thing is that कि अगर आप उसको अलग-अलग एंगल पे रखते हैं तो सबको डिफरेंट एंगल्स पे तो नहीं रखना है, आपको एक यूनिफॉर्मिटी रखनी है तीनों कॉइल्स के बीच में। तो वो यूनिफॉर्मिटी करने के लिए हमको क्या चाहिए कि एक ऐसा फेज एंगल निकालना है सो दैट कि आउट ऑफ 360 डिग्री आप इन तीनों को एक बराबर एंगल्स पे रख सकें। तो इसके लिए हम लोगों के पास एक फॉर्मूला है जिसमें लिखते हैं phase difference angle is equals to 360 electrical degrees upon n, where n is number of phase। ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग आपको कितने फेज डिफरेंस का एंगल रखना चाहिए वो आपको इस फॉर्म से कैलकुलेट करते बन जाएगा। तो इस कंडीशन में देखिए कैसे फेज डिफरेंस एंगल हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। सपोज कि हमको फेज डिफरेंस एंगल चाहिए, that is phi, so this will be equals to 360 electrical degrees. Total हमारे पास एक साइकिल बनाने के लिए 360 इलेक्ट्रिकल डिग्रीज अवेलेबल होती है, और उसमें सपोज अगर हमको थ्री फेज का सिस्टम बनाना है तो this should be divided upon 3, therefore the phase difference angle will come out to be 120 electrical degrees. तो अगर एक यूनिफॉर्मिटी हमको मेंटेन करनी है तो आउट ऑफ 360 डिग्रीज हमको हर एक फेज के बीच में 120 डिग्रीज का डिफरेंस रखना पड़ेगा, हर दो फेज के बीच में 120 डिग्री अपार्ट रखना पड़ेगा एक दूसरे को। So this is how we got the phase difference of 120 degree for a uniform phase difference. Condition is कि अगर आपको टू फेज सिस्टम क्रिएट करना होता तो आप यहाँ पे लिखते phi is equals to 360 upon 2 and that would have given you a phase difference of 180 degree. यही रीजन है कि हम लोग टू फेज एसी जो है वो नहीं क्रिएट कर रहे हैं यहाँ पे। ठीक है, so talking about the three phase system, अगर थ्री फेज सिस्टम पे आ जाए तो अब इसको क्रिएट करने के लिए क्या चीज समझ में आ गई हमको कि हमको अब एक सेट ऑफ कंडक्टर की जगह तीन सेट ऑफ कंडक्टर्स चाहिए, तीनों एक दूसरे से 120 डिग्री अपार्ट होने चाहिए, तब उससे बनने वाली क्वांटिटी ऐसी होगी जो आपको अनइंटरप्टेड सप्लाई दे सकती है। तो आइए देखते हैं ये काम कैसे होता है। ये सबसे पहला सेट ऑफ कंडक्टर मैंने रख लिया ब्लैक कलर के पेन से जो मैंने ड्रॉ किया हुआ है। अगला सेट ऑफ कंडक्टर मैं यहाँ पे रखने वाला हूँ, ये 1 2 हो गया, तो ये 3 4 and then last set of conductor जो इससे 120 डिग्री अपार्ट होगा, 5 6, and this is the section जहाँ से सिस्टम की शाफ्ट निकली होगी बाहर और जिससे हम लोग एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ओमेगा टी रेडियन से रोटेट कराने वाले हैं इस पूरे कॉइल सेट को। तो अब इससे बनने वाली क्वांटिटी एक्चुअल में दिखाई कैसे देगी, होगा क्या ये चीज़ का? तो देखिए इसमें हमारे पास दो टाइप के सिस्टम्स हैं। इससे एक चीज़ तो ये हो सकता है कि या तो आपने नंबर ऑफ टर्न्स तीनों कॉइल का अलग अलग रखा हुआ है तो डेफिनेटली बनने वाली ईएमएफ भी चेंज हो जाएगी। ईएमएफ का इक्वेशन एक ही है हमारे पास, E is equals to minus N d phi upon d t, ठीक है। सो राइट नाउ इस पर्टिकुलर कंडीशन में हम लोग क्या कर रहे हैं कि एक परमानेंट मैग्नेटिक सेक्शन यानी कि एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड जिसकी कौन कौन सी चीजें कांस्टेंट है, magnetic flux density B tesla is constant, capital H जो होता है N I upon L, this is also constant, इसको भी फिक्स करके रखा हुआ है क्योंकि एन आई अपॉन एल जो होगा वो सिर्फ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सेक्शंस पे वर्क करने वाला है, परमानेंट मैग्नेट पे तो ये वर्क करेगा नहीं। तो इस कंडीशन में बी और एच अगर कांस्टेंट है, मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी फिक्स है, फ्लक्सेस की वैल्यू फिक्स है, तो उस कंडीशन में अगर सेट ऑफ कंडक्टर्स को आप रोटेट करवाते हैं यहाँ पे तो एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में रोटेट हो रहे हैं ये लोग, तीनों ही सेट ऑफ कंडक्टर्स की नंबर ऑफ टर्न्स हम लोगों ने फिक्स करके रखा हुआ है, तो डेफिनेटली उससे बनने वाली ईएमएफ का मैग्नीट्यूड तो इक्वल होगा, लेकिन सब एक दूसरे से 120 डिग्री फेज शिफ्टेड हैं यहाँ पे कॉइल्स, तो उससे बनने वाली ईएमएफ जो है वो भी एक दूसरे से 120 डिग्री अपार्ट होने वाली है। तो उससे बनने वाली ईएमएफ जो होंगी उनका ग्राफ कैसा दिखाई देगा वो चलिए देख लेते हैं एक बार। तो इसका ग्राफ कुछ ऐसा दिखाई देता है जिसको कि हम लोग Three Phase AC सिस्टम बोलते हैं। Actual three phase AC system का ग्राफ देखिए ये कुछ ऐसा दिखाई देगा आपको। यूजुअली एक्सप्रेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इनको आर वाई बी ये तीन रेड येलो और ब्लू जो कलर्स होते हैं उससे एक्सप्रेस किया जाता है। जब फेज सीक्वेंस पढ़ेंगे तो मैं आपको और डिटेल में बताऊंगा इस चीज़ के बारे में। तो बट फिलहाल मैं इसको तीन दूसरे कलर से एक्सप्रेस करने वाला हूँ, जिस कलर की पेन मेरे पास है मैं उस कलर से एक्सप्रेस करने वाला हूँ इसको। तो सबसे फर्स्ट थिंग जैसा मैंने इसमें यहाँ लगा के रखा हुआ है उसी के अकॉर्डिंग अगर मैं बताऊँ तो सबसे पहली क्वांटिटी मैंने ड्रॉ किया, उसके बाद फिर सेकंड क्वांटिटी में ड्रॉ कर लेता हूँ यहाँ से, एंड देन इसके बाद थर्ड क्वांटिटी।
ये थर्ड क्वांटिटी, ठीक है। तो सीक्वेंस के अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं यहाँ पे कि सबसे पहले black, blue and then red colour के पेन से मैंने जिन क्वांटिटीज को ट्रेस करके रखा हुआ है, किस ऑर्डर में कौन सी क्वांटिटी सबसे पहले अपनी पीक वैल्यू पे पहुंचती है, कौन सी क्वांटिटी उस कंडीशन में जीरो वैल्यू पे पहुंचती है, इस सबको अभी स्टडी कर लेते हैं हम लोग। तो देखिए सबसे फर्स्ट थिंग कि क्वांटिटी वन, क्वांटिटी टू और थ्री। तो अगर मैंने यहाँ पे ई एम एफ्स को एक्सप्रेस किया हुआ है, ठीक है, वोल्ट्स के फॉर्म में, ओमेगा टी रेडियंस के फॉर्म में एक्सप्रेस किया हुआ है एक्स एक्सिस पे, तो उस कंडीशन में अगर आप ये ब्लैक कलर से ड्रॉन क्वांटिटी जो है इसको अगर आप स्टडी करेंगे तो देखिए ये क्वांटिटी अगर इस इंस्टेंट पे जीरो वैल्यू पे पहुंचती है, इस क्वांटिटी की पाई है और इस कंडीशन पे ये जीरो पे पहुंचती है, but at the same time blue colour के पेन से जो क्वांटिटी ड्रॉन है, जो इस कंडीशन में ये जो कॉयल है ये अपनी पीक वैल्यू को अटेन कर रहा है। ग्रीन कलर से जो क्वांटिटी है वो अपनी पीक वैल्यू जस्ट अभी अटेन किया हुआ है और नेक्स्ट अब आगे बढ़ रही है नेक्स्ट वैल्यू की तरफ। तो आपको देखिए यहाँ पे अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई मिलना शुरू हो जाएगा। Power supply will definitely be uninterrupted. अगर आप ब्लू वाली क्वांटिटी को स्टडी करेंगे तो देखिए इसकी ये जीरो पॉइंट है, इसके जीरो पॉइंट की कंडीशन में ग्रीन कलर की क्वांटिटी पीक पे पहुंचने वाली है और ब्लैक वाली क्वांटिटी ने अभी अभी अपना पीक अटेन किया हुआ है और आगे बढ़ रही है, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक कंडीशंस होती हैं। तो इसमें कभी ऐसा कोई कंडीशन नहीं आएगा जिसमें तीनों क्वांटिटी सेम टाइम पे जीरो वैल्यू पे पहुंच जाए। तो ये रीजन होता है कि हम लोग Three Phase को ऐसे एक दूसरे से 120 डिग्रीज अपार्ट रखते हैं, और यही रीजन होता है कि Three Phase AC को हम लोग सबसे ज़्यादा प्रेफर करते हैं। इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट कि ये तीनों ऐसे अलग-अलग पॉइंट पे अलग-अलग वैल्यूज पे कैसे पहुंच रही हैं, तो उसको भी एक बार देख लीजिए। सपोज कर लीजिए कि ये ब्लैक कलर का पेन क्वांटिटी जो सबसे पहले हमारी कॉयल है वन और टू की सेक्शन उसको एक्सप्रेस कर रही है, ठीक है। और दूसरा सपोज कर लीजिए फिर आप कि ये जो ब्लू कलर की पेन है जिसको मैंने यहाँ एक्सप्रेस करके रखा हुआ है, बना के रखा हुआ है, ये इसके ऊपर ऐसे प्लेस्ड है, ऐसा कुछ कंडीशन है, ठीक है। तो अगर सपोज आप अभी इस ब्लैक कलर की पेन को देखें तो इस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर ये ब्लैक कलर की pen least amount of fluxes को कट कर रही है, जिससे उससे बनने वाला EMF according to this particular form E is equals to minus N d phi by dt, that is the rate of change of flux linked with the coil. तो लिंक्ड विद द कॉइल जो फ्लक्स है वो बहुत कम है, मिनिमम अमाउंट का है। अगर ये d phi by dt की वैल्यू कम है तो डेफिनेटली EMF इंड्यूस जो होगा इससे वो भी मिनिमम होगा। तो ये रहा मिनिमम EMF का condition. But at the same time ये ब्लू कलर के पेन वाली क्वांटिटी जो है ये मिनिमम से ऊपर निकल चुकी है, मिनिमम से ज्यादा। क्यों? क्योंकि ये अब रोटेट करते करते जहां पे पहुंची है वहां ज्यादा अमाउंट ऑफ फ्लक्सेस को ये कट कर रही है। अगर flux cut by this particular quantity is high, therefore इससे बनने वाला EMF भी हाई होगा और इसी का कारण इस क्वांटिटी की मैग्नीट्यूड बढ़ती चली जा रही है।
And at the same time ये रेड कलर के पेन से मैंने जो क्वांटिटी को ऐसे ड्रॉ करके रखा हुआ है, ये अपनी पीक वैल्यू अभी जस्ट अटेन किया था और पीक वैल्यू से अब ये आगे निकल चुका है रोटेट होते हुए। तो एट द सेम टाइम ये तीनों कॉइल अलग अलग पोजीशन पे हैं और अलग अलग ईएमएफ की मैग्नीट्यूड ट्रेस कर रहे हैं। अल्टीमेटली इनकी पीक वैल्यूज बिल्कुल सेम होगी, इनकी पीक की मैग्नीट्यूड्स भी सेम है, इनका एवरेज सेम है, इनका आरएमएस सेम है। बस कंडीशन इतना है कि फेज डिफरेंस है इनके क्वांटिटीज के क्रिएट करने के बीच में। तो इसके कारण अगर 120 डिग्री का फेज डिफरेंस है तो देखते हैं कि क्वांटिटी जो क्रिएट हो रही है, जो ईएमएफ बन रहा है यहाँ पे, उसको हम लोग कैसे एक्सप्रेस कर सकते हैं इंस्टेंटेनियस के फॉर्म में। तो इंस्टेंटेनियस के फॉर्म में अगर मैं बोलूँ तो ईएमएफ E1 जो होगा, this should be EM sine omega T. इस एक्सप्रेशन के लिए आप चाहें तो मॉड्यूल नंबर टू का फर्स्ट वीडियो जो है, जहां पे हम लोगों ने जनरेशन डिस्कस किया हुआ है, आप उस सेम वीडियो को आप रेफर कर सकते हैं। आपको ये समझ में आ जाएगा कि ये कहां से मैं लेके आया इस वैल्यू को, ठीक है। This one is for first quantity. Second EMF E2 will be EM sin omega t minus 2 pi by 3, ठीक। तो सेकंड वाली क्वांटिटी जो है, जो 120 डिग्री पीछे चल रही है इससे, तो 120 डिग्री पीछे चल रही है इसलिए लिखा हुआ है omega t minus 2 pi upon three. 2 pi यानी 2 into one eighty upon three, that is 360 upon three, that is 120 degree apart. और थर्ड वाली क्वांटिटी अगर फर्स्ट को रेफरेंस लिया जाए तो उससे 240 डिग्री अपार्ट है। तो इसकी जो ईएमएफ इंड्यूस हो रही है उसको हम लोग एक्सप्रेस करेंगे EM sine omega t minus 4 pi by three. That means जो स्टैंडर्ड क्वांटिटी है, जो सबसे आगे जो क्वांटिटी चल रही है उससे 240 डिग्रीज अपार्ट। तो अगर मुझको इसको फेजर के फॉर्म में एक्सप्रेस करना है तो इसका फेजर कैसे ड्रॉ करना होगा? देखिए ये होगा इसके फेजर ड्रॉ करने का तरीका। क्वांटिटी E1 जो पहला ईएमएफ बन रहा है हमारे पास, ठीक है, जो सबसे आगे चल रहा है, लीड कर रहा है, देन इससे 120 डिग्री पीछे ईएमएफ E2, ये देखिए एंगल इसका दिख रहा है 120 डिग्री। और थर्ड जो ईएमएफ हम लोग यहां से ड्रॉ करेंगे, this will be EMF E3 120 degree apart, और नेगेटिव अपोजिट फेज में देखेंगे तो ये भी इससे 120 डिग्री अपार्ट। ओवरऑल अगर मैं बताऊं आपको तो E3 और E1 का अगर आप रिलेशन चेक करें तो देखिए यहाँ पे 120 degree from E3 to E2 and from E2 to E1 this whole section is 240 degrees. तो ये फेज का डिफरेंस जो है ये हमको दिखाई पड़ता है ऐसे। तो this is the condition for generation of three phase AC. तो Three Phase AC को जनरेट करने के बाद इसकी इंडिविजुअल फेज के हिसाब से हम लोग ईएमएफ को ऐसे एक्सप्रेस करते हैं where all the EM1, EM2, EM3 all are same. इन तीनों पीक वैल्यूज की मैग्नीट्यूड जो है वो बिल्कुल एक्यूरेट होती है, बिल्कुल सेम होती है, एग्जैक्टली बिल्कुल सेम। बस हर एक की सेक्शंस जो होती है वो एक दूसरे से 120 डिग्री अपार्ट होती है, इस कारण से इनको ऐसे एक्सप्रेस किया जाता है, ठीक है। और ये इनका पर्टिकुलर फेज एंगल के हिसाब से phasors. So this was all about the generation of three phase AC.
बने रहिएगा हमारे साथ, जल्दी आगे नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे अबाउट द फेज सीक्वेंस की जब ये मैंने बताया कि यहाँ पे वन, टू और थ्री तीन अलग-अलग ऐसे फेजेस बनते हैं तो ये किस कंडीशन में बनते हैं, इनको हम लोग सीक्वेंस कैसे प्रोवाइड करते हैं और क्यों इनको हम लोग आर वाई बी से एक्सप्रेस करते हैं। तो मिलते हैं बहुत जल्दी अपने नेक्स्ट वीडियो में discussing about the phase sequences, और कोशिश कीजिएगा कि आप हमारे साथ बने रहिए Three Phase AC के पूरे मॉड्यूल में, और आपके जितने भी डाउट्स हैं उसको हमारे साथ शेयर करते जाइए, क्लियर करते जाइए। Till then, thank you very much.